जय माता दी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज आप सुनेंगे बुध अष्टमी की व्रत कथा। कथा को पूरा जरूर सुनिएगा, अगर अच्छी लगे तो दूसरों को भी शेयर कीजिएगा। आप सुनिए कथा। एक ब्राह्मण के घर में बुध नाम का एक बेटा हुआ बुधनी नाम की बेटी रहती थी। ब्राह्मणी सबका आटा पीसती, उसमें से थोड़ा आटा बचाकर रखती थी। बेटी के मना करने पर भी नहीं मानती थी। एक बार की बात है कि ब्राह्मणी पीहर गई, पीछे से बेटी सबका आटा पीसती पर रखती नहीं थी। ब्राह्मणी पीहर से आई तो सबने उसे कहा कि तू हमारा आटा चुराती थी, तेरी बेटी हमको पूरा देती है, हम तुझे पिसना नहीं देंगे। अब तो सबके जाते ही वह बुधनी को मारने लगी और बोली, इसका कुत्ते से ब्याह करके घर से रवाना कर देंगे। बुद्ध भगवान ने सोचा, बेटी सत से रही, इसका कष्ट मिटाना पड़ेगा। भगवान कुत्ते का भेष बनाकर आए। उसके भाई ने उस कुत्ते के ही तिलक कर दिया। सारे गांव में गूंज हो रही थी कि भगवान का ब्याह हो रहा है। बुधनी की माँ जिससे काम करवाए वो ही कहे, हमको तो फुर्सत नहीं है, भगवान के ब्याह का काम है। अब तो वो परेशान होके बुधनी को और मारने लगी और बोली, तू तो निर्भागी है जो तेरे ब्याह का काम कोई नहीं झेलता। ब्याह की बेला भगवान कुत्ते का रूप ले। गांव में हल्ला हो गया कि बुधनी का ब्याह कुत्ते से हो रहा है। बुधनी बोली, भगवान आप परीक्षा मत ले, सब मेरी हंसी कर रहे हैं। तो भगवान असली रूप में आ गए और विदा होते समय पालकी में बुधनी को सौ श्रृंगार कर बैठाया और विदा कराई। ससुराल में समय बीता। एक बुधनी की सहेली बोली, भगवान मुझे तो ऊंची रखते हैं पर साथ की चाबी मुझे नहीं देते। बुधनी चाबी की जिद भगवान से करने लगी तो भगवान ने चाबी दे दी। ताला खोला, देखा कि माँ का एक नरम जैसा वातावरण में साड़ी है। तुरंत भगवान के पास जाकर बोली, मेरी माँ की दशा ऐसी क्यों हो रही है? बुधनी बोली, आप जैसे जमाई मेरी माँ का है, इसी वास्ते माँ को छुड़ाओ। भगवान बोले, तेरी भाभी बुध अष्टमी का व्रत करे तो ये जून छूटे। बुधनी पीहर गई, भाभी के बच्चा होने वाला था। वो आई और बोली, इसका कष्ट दूर होते ही इसको बुध अष्टमी का व्रत करवाएंगे।
थोड़ी देर में भाभी के लड़का हुआ, बेटा हुए। बाद में बुधनी बोली, चांदनी पखवाड़े में बुधवार को आने वाली अष्टमी का आठ व्रत करके नौवे में उद्यापन करना, पोथी सुनना, आठ जोड़ा जोड़ी को जिमाकर वस्त्र देने, दक्षिणा देने और हाथ जोड़कर कहना, मेरे माँ बाप जिस जून में होवे वहाँ से निकलकर बैकुंठ में वास करे। बुध और उसकी स्त्री ने ये व्रत किया और नरक से उसकी माँ को छुड़ा बैकुंठ में वास हुआ। बुधनी जी ने अपनी माँ को नरक से छुड़वाया। उसी तरह सब बेटियां अपनी माँ को बैकुंठ के वास के लिए व्रत करे। प्रेम से बोलिए बुद्ध देव की जय। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में एक बूढ़ी अम्मा रहती थी। वह बहुत ही पवित्र महिला थी जो भारत के एक छोटे से गांव में रहती थी। गणेश भगवान के प्रति बूढ़ी अम्मा की गहरी भक्ति थी और वह अक्सर हर दिन बस भगवान गणेश की पूजा करती थी। एक दिन बूढ़ी अम्मा ने भगवान गणेश को उनके सभी आशीर्वादों के लिए कृतज्ञता के प्रतीक रूप में एक विशेष भेंट देने का फैसला किया। बूढ़ी अम्मा ने अपनी ज़रूरत की सभी सामग्री इकट्ठी की और भगवान गणेश की मोदक नामक एक मीठा व्यंजन बनाना शुरू किया, जिसे भगवान का पसंदीदा भोजन माना जाता है। जब वह पकवान बना रही थी, उसने महसूस किया कि उसके पास एक महत्वपूर्ण सामग्री गुड़ खत्म हो गई है। गुड़ के बिना मोदक बनना असंभव होता है, क्योंकि गुड़ से ही मोदक में मिठास आती है। गुड़ ना होने पर बूढ़ी अम्मा के मन में यह प्रश्न आने लगा कि कहीं वे भगवान गणेश को मोदक अर्पित करने से वंचित ना रह जाए। मायूस होकर बूढ़ी अम्मा ने भगवान गणेश से प्रार्थना की, हे गणेश महाराज, मेरी गुड़ कहीं गुम हो गई है, उसे ढूंढने में मेरी मदद कीजिए। उसी समय बूढ़ी अम्मा के पीछे से एक युवा लड़का आया। उसके हाथों में एक गुड़ था और लड़के ने बूढ़ी अम्मा को गुड़ दे दिया और गुड़ देने के तुरंत ही गायब भी हो गया। बूढ़ी अम्मा ने चारों तरफ अपने नज़र घुमाए, मगर लड़का कहीं भी नहीं मिला। बूढ़ी अम्मा लड़के की मदद से बहुत खुश थी और आभारी थी। उसने महसूस किया कि वह लड़का कोई और नहीं बल्कि स्वयं गणेश भगवान आए थे, जिन्होंने उसे मोदक पूरा करने में मदद करने के लिए एक बच्चे का रूप धारण करके आए थे। उस दिन से बूढ़ी अम्मा भगवान गणेश के प्रति और भी अधिक समर्पित हो गई और अक्सर वह कहानी सुनाती थी कि कैसे भगवान गणेश उनकी सहायता के लिए आए थे।
जैसे जैसे समय बीतता गया, बूढ़ी अम्मा और कमज़ोर होती गई। वह जानती थी कि पृथ्वी पर उसका समय समाप्त हो रहा है और वह मरने से पहले आखिरी बार भगवान गणेश को देखने के लिए तरस रही थी। एक दिन जब वह अपनी मृत्यु सैया पर लेटी हुई थी, तभी बूढ़ी अम्मा ने भगवान गणेश का स्मरण किया और गणेश भगवान उसके सामने अपने पूरे वैभव के साथ प्रकट हो गए। बूढ़ी अम्मा और खुशी से भर गई क्योंकि उन्होंने अपने प्यारे भगवान को देखा। वह जानती थी कि उसका समय आ गया है और उसने भगवान गणेश से उसे अपने साथ अपने निवास पर ले जाने के लिए कहा। भगवान गणेश उनकी भक्ति से प्रभावित हुए और उनकी इच्छा पूरी की और इसलिए बूढ़ी अम्मा ने इस दुनिया को छोड़ दिया और भगवान गणेश के स्वर्गीय निवास में प्रवेश किया, जहां उसका खुले हाथों से स्वागत किया गया। उस दिन से बूढ़ी अम्मा और भगवान गणेश अविभाज्य हो गए और कहा जाता है कि वे आज भी एक विशेष बंधन साझा करते हैं। तो प्रेम से बोलिए गणेश महाराज की जय। हे गणेश महाराज, जैसे आपने बूढ़ी अम्मा पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखी, वैसे ही आपकी कहानी कहने वाले, सुनने वाले, हुक्कारे भरने वाले सभी के परिवार पर अपनी कृपा सदा बनाए रखे। तो सभी मिलकर बोले गणेश महाराज की जय। किसी गांव में राजू नाम का एक व्यक्ति था। उसके परिवार में उसकी माँ, पत्नी रीना तथा एक पाँच वर्ष का बेटा मनु रहता था। पूरा परिवार खुशहाल तथा प्रसन्न था। एक दिन की बात है, राजू काम से जब लौट रहा था तो उसकी तबीयत खराब हो गई। पास के गांव में वैद्य जी को बुलवाया गया। उन्होंने उसे दवाई दे दी, किंतु उसकी तबीयत में कोई सुधार न हुआ। तब कुछ समय बाद उसकी मृत्यु हो गई। अब परिवार की आजीविका पर संकट आ पड़ा। इधर राजू की माँ का व्यवहार राजू की पत्नी तथा बेटे पर दिन पर दिन खराब होता चला जा रहा था। वह दोनों को खूब ताने देती तथा भला बुरा कहती। एक दिन रीना की सास ने माँ बेटे को घर से निकाल दिया। दोनों रोते रोते घर से चले गए। अब सबसे बड़ा प्रश्न था कि आखिर इतने बड़े गांव में कौन उन्हें आश्रय देगा। कुछ दूर चलने पर उन दोनों को भगवान गणेश जी की एक भव्य मंदिर दिखाई दिया।
मंदिर में एक बुजुर्ग पुजारी रहते थे। उनकी दृष्टि इन दोनों पर पड़ी तो उन्हें मंदिर में बुलाया तथा रोने का कारण पूछा। रीना ने रोते हुए उन्हें सारी बात बताई। पंडित जी यह बात सुनकर दुखी हुए तथा उन्होंने अपनी परिचित के खाली पड़े मकान में उन्हें स्थान प्रदान कर दिया। मंदिर में ही जो चढ़ावा आता था उसका थोड़ा भाग वह रीना और उसके पुत्र के लिए भेज दिया करते थे। रीना ने सोचा चढ़ावे के पैसे से घर चला पाना कठिन है तथा उसे घर चलाने के लिए कोई काम करना चाहिए। पंडित जी प्रतिदिन सुबह जल्दी उठते, मंदिर की साफ सफाई करते तथा भगवान को अर्पित करने के लिए फूल तोड़कर लाते। यह देखकर रीना ने उनसे कहा कि पंडित जी, आपके स्थान पर मैं फूल तोड़कर लाया करूंगी और उसकी सुंदर सुंदर माला तैयार कर दिया करूंगी। पंडित जी ने कहा, अच्छी बात है, तुम माला तैयार करके उन्हें बेचकर पैसे भी कमा सकती हो। रीना को यह सुझाव अच्छा लगा। अगली सुबह उसने गणेश जी का आशीर्वाद लेकर माला बेचने का काम शुरू कर दिया। उसका बेटा मनु भी माँ के काम में हाथ बटाया करता था। ताजे फूलों से बना माला देखकर ग्राहक उसी से फूल की माला खरीदने लगे। कुछ ही दिनों में भगवान गणेश जी की कृपा से उसका काम बहुत अच्छा चलने लगा। उन्होंने जल्दी ही एक छोटी सी दुकान भी ले ली। कुछ वर्ष के बाद उसका बेटा मनु भी बड़ा हो चला। एक दिन मंदिर में उस गांव के एक व्यापारी की पुत्री अपनी मां के साथ आई। जब उसने रीना की दुकान से फूल लिए तो उसकी दृष्टि मनु पर पड़ी। तो व्यापारी की पत्नी ने उनके बारे में पंडित जी से पूछा। पंडित जी ने सारी बातें बताई। उसके बाद वह घर लौट गए। श्याम को व्यापारी से उसकी पत्नी ने उन माँ बेटे के बारे में बताया तथा अपनी पुत्री की शादी उससे करने का विचार बताया। व्यापारी को भी वर अपनी कन्या के लिए उचित लगा और विवाह के लिए तैयार हो गए। गणेश जी के मंदिर में दोनों का विवाह बड़े ही धूमधाम से संपन्न हुआ। उस व्यापारी के कोई पुत्र न था, इसलिए उसने मनु को भी अपने साथ व्यापार में लगा लिया। मनु के परिश्रम तथा ईमानदारी से व्यापार में खूब प्रगति हुई। इधर रीना की सास की अवस्था खराब रहने लगी। वह अकेले रहती तथा खराब स्वभाव के कारण कोई भी उसकी सहायता न करता।
एक दिन रीना अपने पुत्र से बोली, बेटा, तुम्हारी दादी बिल्कुल अकेली है तथा वृद्धावस्था के कारण बीमार भी रहती है। उन्होंने सोचा कैसे भी व्यवहार किया हो, किंतु है तो तुम्हारी दादी, उन्हें इस अवस्था में अकेला छोड़ना उचित ना होगा। आज भगवान श्री गणेश की दया से हम संपन्न हैं, तो क्यों ना उन्हें अपने साथ ही रख ले। अगले दिन रीना अपने पुत्र तथा बहू के साथ सास के घर पहुंची। दादी ने जब उन्हें देखा तो बहुत खुशी हुई, साथ ही उन्हें अपने करने पर पछतावा भी हुआ, जिस कारण उसकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने अपनी बहू रीना से अपने व्यवहार के लिए क्षमा मांगी। रीना ने अपनी सास को क्षमा कर दिया और अपने साथ घर ले आई तथा सभी साथ रहने लगे और प्रेम पूर्वक गणेश महाराज की पूजा करने लगे। उनकी कृपा से घर में सदा ही अन्य धन के भंडार भरे रहते। प्रेम से बोलिए गणेश महाराज की जय। ऋषिकेश में गंगा जी के किनारे एक संत रहा करते थे। वह जन्म से अंधा थे और उनका नित्य नियम था कि वह शाम के समय ऊपर गगन चुंबी पहाड़ में भ्रमण करने के लिए निकल जाते थे और पहाड़ों के ऊपर जाकर गणेश भगवान का नाम जापा करते थे, उनके नाम से कीर्तन करते थे, उनका गुणगान किया करते थे। एक दिन उनके एक शिष्य ने पूछा, बाबा आप हर रोज इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर भ्रमण हेतु जाते हैं, वहाँ बहुत गहरी गहरी खाइयाँ भी है और आपको आंखों से दिखलाई भी नहीं देता, क्या आपको डर नहीं लगता? अगर कभी पाँव लड़खड़ा गए तो? बाबा ने कुछ नहीं कहा और शाम के समय शिष्य को साथ ले चले गए। पहाड़ों के मध्य में जाके बाबा ने शिष्य से कहा कि जैसे ही कोई गहरी खाई तुम्हें दिखाई दे तो मुझे बता देना। जैसे ही दोनों चलते रहे और थोड़ी देर बाद ही गहरी खाई आई। शिष्य ने बताया कि बाबा आगे गहरी खाई आ चुकी है। बाबा ने कहा, मुझे इसमें धक्का दे दो। शिष्य ने हैरान होकर कहा, आप क्या कह रहे हैं बाबा? बाबा ने कहा, मैं ठीक कह रहा हूँ, मुझे तुम खाई में ढकेल दो। शिष्य बाबा की बातें सुनकर हकबक रह गया। ने कहा, बाबा मैं आपको कैसे धक्का दे सकता हूँ? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकता। आप तो मेरे गुरुदेव हैं, मैं तो अपने किसी शत्रु को भी इस खाई में नहीं ढकेल सकता बाबा, मुझे माफ कर दो। बाबा ने फिर कहा, कहता हूँ कि मुझे इस खाई में धक्का दो।
यह मेरी आज्ञा है और मेरी आज्ञा की अवहेलना करोगे तुम नरकगामी होगे। शिष्य ने कहा, बाबा मैं नरक भोग लूंगा, मगर आपको हरगिज इस खाई में नहीं ढकेल सकता। तब बाबा ने शिष्य से कहा, रे नादान बालक, जब तुझ जैसा एक साधारण प्राणी मुझे खाई में नहीं धकेल सकता तो बता मेरे भगवान, मेरे गणेश मुझे कैसे इस खाई में गिरने दे सकते हैं? बता। गणेश जी को तो सिर्फ गिरे हुए को उबारना आता है, गिरे हुए को उठाना आता है, वह कभी भी किसी को गिरने नहीं देते। इस महाराज तो हर पल हमारे साथ है, बस हमें विश्वास रखना होगा उन पर। तो सभी प्रेम से बोले गणेश भगवान की जय।
एक समय की बात है कि साहूकार अपने पत्नी को लाने के लिए अपने ससुराल गया। कुछ दिन रहने के बाद उसने अपनी पत्नी के साथ अपने घर आने की सोची। दुर्भाग्य से उस दिन बुधवार का दिन था। लड़की के परिवार वालों ने कहा कि आज बुधवार का दिन है, जो कि किसी कार्य हेतु शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए आज तुम मत जाओ। किंतु साहूकार ने किसी की एक ना मानी और पत्नी समेत अपने ससुराल से घर को प्रस्थान किया। रास्ते में साहूकार की पत्नी को प्यास लगी। उसने साहूकारनी से कहा, तुम बैलगाड़ी में ही बैठो, मैं पानी लेकर आता हूँ। जब वो पानी लेकर आया तो उसने देखा कि उसका शक्ल का एक आदमी उसके पत्नी के साथ बैठा है। तब उसने जाकर उस पुरुष से पूछा, तुम कौन हो? तब उसने कहा, मैं साहूकार हूँ। और फिर दोनों के बीच में झगड़ा शुरू हो गया और वहां लोग और कुछ सिपाही आ गए, जिन्होंने उस स्त्री से पूछा, तुम्हारा पति कौन है? तब वो इसका उत्तर न दे सकी और साहूकार अपने मन में कहने लगा कि ये प्रभु, कैसा लीला है आपका। तब आकाशवाणी हुई, अरे मूर्ख, आज बुधवार का दिन था, तभी तूने आज ही गमन किया। ये सब भगवान बुध देव के प्रकोप से हो रहा है, वो तुझसे रूठ गए हैं। तब साहूकार ने भगवान बुद्ध देव से क्षमा याचना की और तब वो आकाशवाणी खत्म हो गई और इंसान के रूप में आए बुद्ध देव भी अदृश्य हो गए। और फिर साहूकार अपनी पत्नी संग घर गया और भगवान बुद्ध देव की पूजा की। जो भी इस व्रत कथा को सुनता है उसको बुधवार की यात्रा करने का पाप नहीं लगता है। प्रेम से बोलिए बुद्ध देव की जय हो। एक बार की बात है एक संत गणेश जी के बहुत बड़े भक्त थे। वह प्रेम भरे हृदय से पूरे दिन गणेश जी की सेवा में लगे रहते थे। प्रातःकाल उन्हें बड़े प्रेम से उठाना, स्नान आदि करवाकर वह उन्हें अत्यंत प्रेम के साथ अपने हाथों से भोग लगाते और उसके बाद वह उनके भजन कीर्तन में लीन हो जाते थे और रात्रि में भक्ति और प्रेम से परिपूर्ण हो वह उनको सुलाकर स्वयं सोते थे। यह कार्य उनकी दिनचर्या बन गया था। ऐसा प्रतिदिन करते करते उनका समय कब व्यतीत हो जाता था, उन्हें स्वयं भी इस बात की ज्ञात नहीं थी। वह जहाँ भी जाते वह गणेश जी को अपने संग ले जाते। हर क्षण उन्हें सिर्फ गणेश जी का ध्यान रहता। वह सिर्फ उनकी ही बात क्या करते और गणेश जी भी उन संत की सेवा भाव से अति प्रसन्न रहते थे। वो कहते हैं न कि भगवान को सिर्फ भक्त का प्रेम भरा हृदय चाहिए और कुछ भी नहीं। यह बात इस कहानी से सिद्ध हो जाती है कि भगवान को सिर्फ प्रेम और भक्ति की शक्ति से ही बस में किया जा सकता है। एक बार वह संत कुछ अन्य संतों के साथ ट्रेन की यात्रा कर रहे थे। वह संत अपने साथ गणेश जी को भी अपनी यात्रा में ले आए और अपनी साथ वाली सीट पर उन्हें विराजमान कर उनको प्रणाम किया। अब उन संत ने अन्य संतों के साथ मिलकर प्रभु की भक्ति में ओल प्रेत होकर प्रभु का भजन कीर्तन आरंभ कर दिए। गणेश भजन और कीर्तन की समाप्ति के पश्चात वह सभी संत प्रभु भक्ति की चर्चा में लीन हो गए और कब उनकी मंजिल आ गई उन्हें पता भी नहीं चला। सभी संत एक साथ ट्रेन से नीचे उतरकर स्टेशन से बाहर आ गए और आश्रम पहुंच गए। आश्रम में पहुंचकर जब उन संत का भोजन का समय हुआ तो उन संत ने सोचा कि गणेश जी के भोग का समय भी हो चुका होगा, बिना गणेश जी को भोग लगाए मैं भोजन कैसे ग्रहण कर सकता हूँ? और गणेश जी को भोग लगाने के लिए भोग की तैयारी करने लगे। किंतु यह क्या, जब वह संत भोग लगाने के लिए गणेश जी को अपने बक्से में से निकालने लगे तो गणेश जी तो वहां पर विराजमान थे ही नहीं। यह दृश्य देखकर संत को बहुत आघात लगा। वह अपने चारों तरफ गणेश जी को ढूंढने लगे, किंतु गणेश जी नहीं मिले। वह संत निराश हो गए। अब उन्होंने अपनी व्यवस्था अन्य संतों से ही कही तो सभी संत मिलकर पूरे आश्रम में गणेश जी को ढूंढने लगे, किंतु गणेश जी कहीं नहीं मिले।
अब वह संत और ज्यादा निराश होने लगे। वह सोचने लगे कि बिना गणेश जी की मैं क्या करूंगा। यह बात सोचते सोचते उनके नेत्रों से अश्रु की धारा बहने लगी। यह देख अन्य संत उन सज्जन संत को समझाने लगे कि कोई बात नहीं, यदि आपके गणेश जी नहीं मिल रहे हैं तो हम आपको दूसरा गणेश जी लाकर दे देंगे, किंतु आप अपना मन हल्का मत करिए। किंतु वह संत नहीं माने। वह लगातार रोए जा रहे थे और यही कह रहे थे कि मुझे तो अपनी वही गणेश जी चाहिए जिनसे मैं रोज प्यार दुलार करता था, उनके अलावा अन्य कोई नहीं चाहिए। उन्होंने अन्न और जल भी ग्रहण नहीं किया। ऐसा करते करते चार पांच घंटे बीत गए। इधर गणेश जी कहीं नहीं मिल रहे थे और उधर संत जी की तबीयत रो रो कर खराब होती जा रही थी। फिर अचानक एकाएक उन्हें याद आया कि आखिरी बार उन्होंने गणेश जी को ट्रेन में बैठाया था और प्रभु भक्ति की चर्चा में लीन हो वो कब बगैर गणेश जी को लिए आश्रम पहुंच गए उन्हें पता ही नहीं चला। यह बात सुनते ही समस्त संतों ने उस सज्जन संत से कहा कि अब तो चार पांच घंटे बीत गए, वह ट्रेन बहुत दूर चली गई होगी। यह बात सुनकर सज्जन संत ने अन्य सभी संतों से कहा कि मुझसे गलती हो गई कि मैं बगैर अपने गणेश जी को लिए ट्रेन से उतरकर आश्रम पहुंचाया, किंतु मेरे गणेश जी मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। मुझे पूर्ण विश्वास है कि गणेश जी मेरी वहीं पर प्रतीक्षा कर रहे होंगे। एक भक्त का अपने प्रभु के प्रति ऐसा आत्मविश्वास देखकर वहां उपस्थित सभी संत उन सज्जन संत को साथ लेकर स्टेशन की ओर चल दिए। स्टेशन पहुंचकर संतों ने स्टेशन मास्टर को अपनी सारी कहानी सुनाई। यह बात सुनकर स्टेशन मास्टर ने संतों से कहा कि एक ट्रेन पिछले चार पांच घंटे से स्टेशन पर ही खड़ी है। हम सभी बहुत परेशान हैं कि बिना किसी तकनीकी समस्या के वह ट्रेन आगे क्यों नहीं बढ़ रही है। स्टेशन मास्टर की इन बातों को सुनकर संतों को समझने में तनिक भी देर ना लगी कि यह सब तो उस लीलाधर की है, ये तो गणेश महाराज की ही लीला है। और वह मुस्कुराते हुए अपने ठाकुर को लेने चल दिए। ट्रेन की बोगी में पहुंचकर जब उन संत ने ठाकुर जी को देखा तो ऐसा लगा मानो जैसे वह एक बच्चे की भांति बैठकर अपने पिता का इंतजार कर रहा हो कि कब उसके पिता आएंगे और उसे ले जाएंगे।
तब उन संतों ने गणेश जी को प्रणाम कर और क्षमा याचना करते हुए गणेश जी को ट्रेन से नीचे उतार ले आए। अंत में यह दृश्य देखकर सभी हैरान रह गए। जब वह संत अपने गणेश जी को लेकर जैसे ही ट्रेन से नीचे उतरे, वैसे ही वह ट्रेन भी चल दी, जो बिना किसी तकनीकी समस्या के स्टेशन पर पिछले चार पाँच घंटे से खड़ी थी। वहां खड़े सभी स्वजन पुरुषों ने भक्ति की शक्ति का यह दृश्य देखकर सभी ने गणेश जी के चरणों में सत सत प्रणाम किया और आश्रम की ओर चल दिए। सभी प्रेम से बोले, गणेश महाराज की जय हो। पुराणों में बताया गया है कि एक बार भगवान गणेश गंगा नदी के किनारे तपस्या कर रहे थे। इसी कालावधि में धर्मात्मज की कन्या तुलसी विवाह की इच्छा लेकर तीर्थ यात्रा पर निकली। देवी तुलसी सभी तीर्थ स्थल का भ्रमण करते हुए गंगा के तट पर पहुंची। गंगा तट पर देवी तुलसी ने देखा कि युवा गणेश जी तपस्या में लीन थे। शास्त्रों के अनुसार तपस्या में विलीन गणेश जी रत्न जटित सिंहासन पर विराजमान थे। उनके समस्त अंगों पर चंदन लगा हुआ था। उनके गले में परिजात पुष्प के साथ स्वर्ण मणि रत्नों के अनेक हार पड़े थे। उनकी कमर में अत्यंत कोमल रेशम का पीताम्बर लिपटा हुआ था। तुलसी श्री गणेश के इस सुंदर स्वरूप पर मोहित हो गई। उसके मन में गणेश से विवाह करने की इच्छा जागृत हुई। तुलसी ने विवाह की इच्छा से उनका ध्यान भंग किया। तब भगवान श्री गणेश ने तुलसी द्वारा तप भंग करने को अशुभ बताया और तुलसी की मनसा जानकर स्वयं को ब्रह्मचारी बताकर उसके विवाह प्रस्ताव को नकार दिए। विवाह प्रस्ताव ठुकराने पर तुलसी ने नाराज होकर गणेश जी को श्राप दिया कि उनके एक नहीं बल्कि दो विवाह होंगी। इस पर श्री गणेश ने भी तुलसी को श्राप दे दिया कि तुम्हारा विवाह एक असुर से होगा। एक राक्षस की पत्नी होने का श्राप सुनकर तुलसी ने गणेश जी से माफी मांगी। तब गणेश जी ने तुलसी से कहा कि तुम्हारा विवाह शंखचूड़ राक्षस से होगा, किंतु फिर तुम भगवान विष्णु और श्री कृष्ण को प्रिय होने के साथ ही कलयुग में जगत के लिए जीवन और मोक्ष देने वाली होगी।
पर मेरी पूजा में तुलसी चढ़ाना शुभ नहीं माना जाएगा। तब से ही भगवान श्री गणेश जी को पूजा में तुलसी चढ़ाना वर्जित माना गया है। प्रेम से बोलिए, गणेश जी की जय। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में सात भाई और एक बहन रहा करती थी। वो सब कुछ सुनती, पर जैसे ही विनायक जी का नाम आता तो घघरा झटका कर चली जाती। हर रोज उसका यही आदत था, जब भी गणेश महाराज का नाम आता तो घाघरा झटका कर चली जाती। एक दिन उस लड़की की इस आदत पर विनायक जी बहुत नाराज हुए और गणेश महाराज उस बहन को भयभीत करने लगे। डर के मारे बहन का तो बुरा हाल हो गया, बेचारी सूखने लगी। अपनी बहन को सूखता देख सातों भाइयों ने आकर पूछा, बहन क्या बात है, तुम इतनी दुखी क्यों हो, मुझे बताओ। पर भाइयों के बार बार ऐसे पूछने पर बहन ने कुछ नहीं बताया। भाई असफल रहे। सबसे जो छोटा भाई था वह बहुत चतुर था, बहुत चालाक था। उसने आधी रात को अपना वेश बदलकर गणेश महाराज को पकड़ लिया और पूछा कि आप कौन हैं और मेरी बहन के साथ छल क्यों करते हैं? भाई की बातें सुन गणेश जी बोले, मैं तो गणेश महाराज हूँ, तेरी बहन सारी बातें सुनती है, पर जैसे ही मेरा नाम आता है तेरी बहन दूर चली जाती है, इसलिए मैं उसे डराता हूँ। भाई ने पूछा कि आप इसका उपाय बताएं, तो गणेश जी बोले कि कोई भी कहानी कहो तो ganesh ji ki kahani कहे बगैर नहीं उठना चाहिए। बहन ने उस दिन से नियम रखा कि वह रोज ganesh ji ki kahani सुनेगी और कहानी सुनने के बाद ही कुछ खाएगी। और बहन हर रोज ऐसा ही किया। अब तो बहन कहानी सुनने के बाद ही कुछ खाया करती थी। इस तरह से गणेश जी महाराज बहन पर प्रसन्न रहने लगे और उसकी सारी मनोकामनाएं को पूरी करने लगे। गणेश महाराज के आशीर्वाद से उस बहन को अच्छा घर और अच्छा वर मिला। तो प्रेम से बोलिए गणेश महाराज की जय हो। किसी गांव में एक बूढ़ी माई रहती थी। वह बहुत गरीब थी और आंखों से अंधी भी थी। उसका एक बेटा और बहू थी। वह बुढ़िया सदैव गणेश महाराज की पूजा किया करती थी। एक दिन गणेश भगवान उसकी श्रद्धा भक्ति को देखकर बहुत प्रसन्न हुए।
गणेश भगवान ने सोचा, ये बुढ़िया माई तो आंखों से अंधी है, फिर भी मेरी पूजा पाठ कितना श्रद्धा के साथ करती है, इसलिए मुझे इसके लिए कुछ करना चाहिए। इतना ही सोचकर गणेश जी उस बुढ़िया माई के सामने प्रकट होकर बोले, बुढ़िया माई, तू जो चाहे सो मुझसे मांग ले, मैं तुझसे बहुत प्रसन्न हूँ। बुढ़िया माई हाथ जोड़कर गणेश महाराज से बोली, हे भगवान, मुझे तो कुछ मांगना ही नहीं आता, तो मैं कैसे मांगू और क्या मांगू, आप ही मुझे बताएं। बूढ़ी माई की बातें सुन गणेश महाराज कहने लगे, माई, तू अपने बेटे बहू से पूछकर कुछ मांग लेना। तब बूढ़ी माई ने अपने बेटे से कहा, बेटा, गणेश जी कहते हैं कि तू कुछ मांग ले, तो तुम बताओ बेटा, मैं क्या मांगू? बेटा ने कहा, माँ, तुम ढेर सारा धन दौलत मांग ले। बहू से पूछा तो बहू ने कहा कि आप नाती मांग लीजिए माँ जी। तब बूढ़ी माई मन ही मन में सोचने लगी, बेटा बहू तो सिर्फ अपने लिए ही सोच रहे हैं, मेरे लिए तो कोई सोचता ही नहीं। इतना सोचकर बूढ़ी माई ने सोचा, एक बार अपनी पड़ोसन से पूछ कर आऊं कि मेरी पड़ोसन क्या कहती है। बुढ़िया ने पड़ोसन से पूछा तो उसने कहा, बुढ़िया माई, तू तो थोड़े दिन ही जिएगी, क्या तू धन मांगे और क्यों नाती मांगे? तू तो अपनी आंखों की रोशनी मांग ले, जिससे तेरी जिंदगी आराम से कट जाएगी। बेटा बहू और पड़ोसन का राय लेकर बुढ़िया माई गणेश महाराज के पास आई और बोली, हे गणेश महाराज, यदि आप मुझ पर प्रसन्न है तो मुझे नौ करोड़ की माया दे, निरोगी काया दे, अमर सुहाग दे, आंखों की रोशनी दे, नाती दे, पोता दे और सब परिवार को सुख दे और अंत में मोक्ष दे। बुढ़िया माई की बातें सुन गणेश जी कहने लगे, बुढ़िया माई, तुमने तो हमें ठग लिया, फिर भी जो तूने मांगा वजन के अनुसार सब कुछ तुझे मिलेगा। यह कहकर गणेश महाराज अंतर ध्यान हो गए। उधर बूढ़ी माई ने जो कुछ मांगा वह सब कुछ मिल गया। गणेश जी महाराज, जैसे आपने उस बुढ़िया माँ को सब कुछ दिया, वैसे ही सबको देना। कहानी कहने वाले, सुनने वाले, हुक्कारे भरने वाले सभी के परिवार पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। सभी मिलकर बोलिए, गणेश भगवान की जय हो, विनायक महाराज की जय हो। एक बार गणेश जी महाराज एक सेठ जी के खेत में से जा रहे थे।
तो उन्होंने बारह दाने अनाज के तोड़ लिए। फिर गणेश जी के मन में पछतावा हुआ कि मैंने तो सेठ जी के यहाँ चोरी कर ली। तो गणेश जी सेठ जी के बारह साल की नौकरी करने लग गए। एक दिन सेठानी राख से हाथ धोने लगी तो गणेश जी ने सेठानी का हाथ पकड़कर मिट्टी से हाथ धुला दिया। सेठानी सेठ से बोली कि ऐसा क्या नौकर रखा है, नौकर होकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। सेठ जी ने गणेश को बुलाकर पूछा कि तुमने सेठानी का हाथ क्यों पकड़ा? तो गणेश जी ने बोला कि मैंने तो एक सीख की बात बताई है, राख से हाथ धोने से घर की लक्ष्मी नाराज होकर घर से चली जाती है और मिट्टी से हाथ धोने से आती है। सेठ जी ने सोचा कि गणेश है तो सच्चा। थोड़े दिनों बाद कुंभ का मेला आया। सेठ जी ने कहा, गणेश सेठानी को कुंभ के मेले में स्नान करा के ले आओ। सेठानी किनारे पर बैठकर नहा रही थी तो गणेश जी उनका हाथ पकड़कर आगे डुबकी लगवा लाए। घर आकर सेठानी ने सेठ से कहा कि गणेश ने तो मेरी इज्जत ही नहीं रखी और इतने सारे आदमियों के बीच में मुझे घसीट कर आगे पानी में ले गए। तब सेठ जी ने गणेश जी को पूछा कि ऐसा क्यों किया? तो गणेश जी ने कहा कि सेठानी किनारे बैठकर गंदे पानी से नहा रही थी तो मैं आगे अच्छे पानी में डुबकी लगवाकर ले आया। इससे अगले जन्म में बहुत बड़े राजा और राजपाट मिलेगा। सेठ जी ने सोचा कि गणेश है तो सच्चा। एक दिन घर में पूजा पाठ हो रही थी, हवन हो रहा था। सेठ जी ने गणेश को कहा कि जाओ सेठानी को बुलाकर ले आओ। गणेश जी सेठानी को बुलाने गया तो सेठानी काली चुनरी ओढ़कर चलने लगी तो गणेश जी ने काली चुनरी फाड़ दी और कहा कि लाल चुनरी ओढ़ के चलो। सेठानी नाराज होकर सो गई। सेठ जी ने आकर पूछा, क्या बात है? तो सेठानी ने बोली कि गणेश ने मेरी चुनरी फाड़ दी। सेठ जी ने गणेश को बुलाकर बहुत डांटा और कहा, तुम बहुत बदमाशी करते हो, तो गणेश जी ने कहा, पूजा पाठ में काला वस्त्र नहीं पहनते हैं, इसलिए मैंने लाल वस्त्र के लिए कहा। काला वस्त्र पहनने से कोई भी शुभ काम सफल नहीं होता है। फिर सेठानी ने सोचा कि गणेश है तो समझदार। एक दिन सेठ जी पूजा करने लगे तो पंडित जी ने बोला कि वो गणेश जी की मूर्ति लाना भूल गया, अब क्या करे? तो गणेश जी ने बोला कि मेरे को ही मूर्ति बनाकर विराजमान कर लो, आपके सारे काम सफल हो जाएंगे। यह बात सुनकर सेठ जी को भी बहुत गुस्सा आया और वो बोले कि तुम तो अब तक सेठानी से ही मजाक करते थे, मेरे से भी करने लग गए। तो गणेश जी ने कहा, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बात कह रहा हूँ। इतने में ही गणेश ने गणेश जी का रूप धारण कर लिया और सेठ और सेठानी ने ही गणेश जी की पूजा की। पूजा खत्म होते ही गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। सेठ सेठानी को बहुत धोखा हुआ और उन्होंने कहा कि हमारे पास तो गणेश जी रहते थे और हमने उनसे इतना काम करवाया। तो गणेश जी ने सपने में आकर सेठ जी को कहा कि आपके खेत से मैं बारह अनाज के दाने तोड़ लिया था, उसी का दोष उतारने के लिए मैंने आपके यहाँ काम किया था। गणेश जी की कृपा से सेठ जी के करोड़ों की माया हो गई। हे गणेश जी महाराज, जैसे सेठ जी को दिया वैसा सबको देना, कहते को, सुनते को और सारे परिवार को दे। प्रेम से बोलिए जय श्री गणेश। धन्यवाद।